साहब मेरे भांजे का अक्सिडेंट हुआ, डस्ट आके लगे, पैर फ्रेक्शर हुआ, मामले में पुलिस ने कारवाही नहीं की, पूस्ताज करने पहुच रहे परिजनों से पुलिस गाली गलोज करते हैं कारवाही के नाम पर हेट कॉंस्टेबल ने तीन हजार रुपे ले लिए, फिर भी कारवाही नहीं की, ये कहना है शेहपुरा बिटॉने निवासी नीरज बादल का जो पूलिस अदिक्षक कारेले नियाए की गौहार लेकर पहुचा था नियाए की फरियाद लेकर पूलिस अदिक्षक कारेले में खड़े इस चुक्स का कहना है कि 4 अक्टूबर 2019 उसके भांजे संसकार शर्मा को बाइक सबार MP20 MH5129 के चालक ने टक कर मारी थी जिसके बाद भांजे को उपचार के लिए जबलपुर के आशिश होस्पिरल में भर्वधी कराया गया था इस हाथसे में भांजे का पैर फ्रेक्चर हो गया था जिसे 10 टाके लगे थे उक्त अस्पताल के अंतरगत आने वाले मदन महल थाने में उसने मामले की शिकायत की थी जहां से उसे ये कहा गया था मामला शेहपुरा थाने का है जो उक्त मामले को शेहपुरा थाने ट्रांसफर कर दिया जाएगा लेकिन जब वो कारवाही की जानकारी लेने शेहपुरा थाने पहुँचा तो उसकी कोई सुनवाई नहीं होई इस तरह कई बार थाने की चक्कर काटता रहा लेकिन उसके साथ पुलिस कर्मियों द्वारा गाली कलोज की जाने लगी इसी बीच थाने में मौझूद हैट कॉंस्टेबल के पद पर पदस्त रामकरण मिश्रा ने कहा था कि खर्चा पानी लगेगा उसके बाद आपका काम हो जाएगा तीन हजार रुपे की मांग की तो उसने तीन हजार दे दिये इसके बाद उक्त पुलिस कर्मी ने कहा कि अब आपके पास कोट से आदेश आएगा तो आप पेश हो जाना लेकिन आज तक उसके पास कोट से कोई जानकारी नहीं आई हमारे घर भी पुलिस जा रही थी और परेशान कर रही थी और एक दिन दरवाजा बंद कर दिये हमारे पूरे घर के फिर हमारी बहू थी बहू बाद सोती थी जिस कमरे में वो दरवाजा खटखटाया पुलिस ने पिर बहू ऊठी, बहू बाहर आई, बहू ने फिर बाकी दरवाई जा खोले हमारी बहू ने उसके बाद फिर हमारा वालक सहपरा आया, सहपरा में रास्ते में से हमारे वालक को था लिया पुलिस ने और बहुत मार-मारी है चार पास में चाही की दुगान पर खळाता तो पुलिस वाले सो नमबर में आई चार पास लोग थे हैमन तेयादा और एसाई और प्रमोद पटेल और दो लोग और अन्य थे उन लोगों ने वहां से हमको जबरन गाड़ी में सो नमबर में बठा है और थाने लिए आए कि मैं को बठा लिया और हमारा चोटा भाई आया लेने के लिए कि क्यों ले आया हो तो वो उससे बोला गया कि क्या करते हैं चुप चाप रहो तो मभी सीटी आई साब आएंगे जब बताएंगे क्यों लाया गया है और उसका भी मोबाइल चुड़ा लिया और उसको भी करने लगे और हमारे पास जो पैसे थे वो भी उनने रख लिये कितने पैसे रखी थे आख़ी थे आख़ा है